नमस्कार, आपका फिर से स्वागत Lokmat के इस महामंथन में। और आज हमारे साथ विशेष अतिथि के रूप में मौजूद है Pralhad Wamanrao Pai, जो कि एक असाधारण विचारक है, एक फिलोसोफर है और साथ ही में वो मानते हैं कि अगर आप अपने मन से बात करें, अपने दिल से अगर बात करें तो सारी चीज़ें जो है वो आप बिल्कुल बदल सकते हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। जानना चाहूँगी कि Lokmat की ओर से एक महामंथन ये देश में पहली बार होने जा रहा है, क्या लगता है क्या असर पड़ेगा समाज में?
आ, ऐसे ऐसे प्रोग्राम बहुत करना मांगता है, बिकॉज, आ, ये जो हार्मोनी का जो थॉट्स है वो सभी जगह पहुंचना मांगता है, बिकॉज विचार परिवर्तन से ही विचार वैचारिक क्रांति हो सकती है, क्योंकि हमें जो क्रांति करनी है वो वैचारिक क्रांति होनी मांगती है।
जी। जी। हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल।
तो विचार परिवर्तन यही हमारा काम है। हमारा जीवनविद्यामिशन का भी काम यही है, विचार परिवर्तन। और ये Lokmat ग्रुप है ना, ये हमारा जीवनविद्यामिशन को बहुत, आ, एक सपोर्ट है हमारे कार्य के लिए, हमारा सभी जगह, आ, हमारा नॉलेज का प्रचार प्रसार करने के लिए भी ये Lokmat ग्रुप हमें खूब बहुत सपोर्ट करते हैं।
जी। बिल्कुल।
दर्डा फैमिली एंड बाकी सब लोग हमें बहुत सपोर्ट करते हैं, क्योंकि ये विचार जब जाएंगे सबके पास तो ही, आ, ये परिवर्तन जो हमें मांगता है, हार्मनी जो मांगती है वो हो सकती है।
जी। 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 बिल्कुल। अ, सर, आप परिवर्तन की बात करते हैं, अ, देखा जा रहा है बच्चों में डिप्रेशन है, कहीं ना कहीं डिप्रेशन के शिकार आज का युवा पीढ़ी होते जा रहा है और आप इस पर हमेशा से ही अपना भाष्य करते आए हैं, उन्हें मार्गदर्शन करते आ रहे हैं। आज इस मंच से उन बच्चों को क्या करना च-, क्या कहना चाहेंगे, किस प्रकार का मार्गदर्शन करना चाहेंगे?
ये जो डिप्रेशन क्या होते हैं मालूम है, ये जो निगेटिव थॉट्स होते हैं ना, वो जो हम लोग करते रहेंगे तो हम लोग डिप्रेशन में जाएंगे।
जी। हम्म, हम्म।
तो ये थॉट्स, निगेटिव थॉट्स बदलना मांगता है।
जी।
इसलिए हमारे जो जीवन विद्या का फिलॉसफी है उसमें हम लोग पॉजिटिविटी करते हैं, and not only positivity, super positivity means मेरा भला नहीं सबका भला होने दो।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
ये जो विचार है ना, ये बहुत बड़ा विचार है, इससे बड़ा विचार हो नहीं सकते कभी भी। मेरा भला होना ये तो कोई भी सोच सकते हैं, मगर सबका भला ये सोचने का बहुत डिफिकल्ट है। तो ऐसा जब हम लोग सोचते हैं ना, तो, आ, हमारा निगेटिविटी निकल जाती है, और जितना निगेटिविटी अंदर होएगी ना, उतना ही आपको डिप्रेशन में चला जाएंगे।
जी, जी। बिलकुल. सर, अ, लोकमतच्या मराठी दर्शकांसाठी मराठीमध्ये तुम्ही एक संदेश जर का या मंचावरून देऊ शकलात तर अप्रतिम होईल.
संदेश द्यायचा म्हणजे जीवनविद्येचे जे विचार आहेत की सर्वांचं भलं होऊ दे, सर्वांचं कल्याण होऊ दे, आणि त्याच्यासाठी जीवनविद्येने जी प्रार्थना निर्माण केली आहे सद्गुरू श्री wamanrao pai यांनी, ती प्रार्थना जर सर्वांनी रोज म्हटली सतत, जेव्हा जेव्हा आपलं काय म्हणतात रिकामा क्षण असतो तो जर आपण प्रार्थनेने भरला तर मला वाटतं आपल्या आतमध्ये पॉझिटिव्हिटी येईल आणि ती आपल्याला प्रगतीसाठी खूप उपयोगी होईल.
अर्थात. हं. बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you so much. Pralhad Pai आपल्यासोबत आहेत आणि आज या मंचावर, एकाच मंचावरती अनेक धर्माचे, अनेक प्रांताचे धर्मगुरू आचार्य येणार आहेत आणि आपल्या वाणीनं हा संपूर्ण परिसर जो आहे तो पवित्र करणार आहेत. आणि पुढे आपण लक्ष ठेवणारच आहोत प्रत्येक घडामोडींवर, पण तुम्ही पाहत राहा Lokmat.